जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। अकाउंटिंग गुरु में आज हम बात करेंगे Final Account के एडजस्टमेंट की बात करेंगे। और जब भी, भी आप एडजस्टमेंट की बात करते हो तो एडजस्टमेंट के बिना Final Account की कल्पना ही आप नहीं कर सकते, ये आप जानिए। यानी कहने का सीधा सीधा मतलब है कि कई सारे ऐसे पॉइंट हैं जो कि आपको ट्रायल बैलेंस के नीचे दिए रहेंगे। तो अगर कोई भी पॉइंट अगर आपको दिखे ट्रायल बैलेंस के नीचे तो आपको ये जान लेना है कि ये आपका क्या है, एडजस्टमेंट है, ठीक है। और जब आप एडजस्टमेंट की बात करते हो तो यहाँ पे हमने आपके लिए लिस्ट ऑफ एडजस्टमेंट लिख रखा है। मतलब अगर एडजस्टमेंट आएगा तो इन्हीं में से वो एडजस्टमेंट आएगा, ठीक है। चलिए देखेंगे सबसे पहले जो हमारा एडजस्टमेंट है, पहले हम इसके बारे में एक बार देख लेते हैं कि क्या-क्या एडजस्टमेंट हमें आगे की क्लास में पढ़ना है और फिर उसके बाद हम इसका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे ये भी हम आपको वन बाय वन सिखाएंगे। सबसे पहले अगर हम एडजस्टमेंट की बात करें, जिनमें सबसे पहला नाम है आपका क्लोजिंग स्टॉक का, दूसरा नाम है आपका आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस का, तीसरा नाम है आपका प्रीपेड और अनएक्सपायर्ड इंश्योरेंस, अ, एक्सपेंस का, देन उसके बाद accrued and outstanding income, income receive in advance या जिसे हम एक और नाम देते हैं आपका अनअर्न इनकम, उसके बाद है आपका depreciation, bad debt, provision for the dept, provision for the discount on debtor, manager commission, interest on capital, interest on drawing, या फिर आपका goods distribution among the staff member, uh, for the staff welfare, ठीक है। तो ये सारे एडजस्टमेंट आपको क्या करने हैं, पढ़ने हैं। क्या सर सिर्फ इतने ही एडजस्टमेंट हैं या इसके अलावा भी कोई एडजस्टमेंट है? तो बेटा इंतज़ार करिए, इसके अलावा भी कई सारे एडजस्टमेंट हैं, जिनमें सबसे पहला नाम आता है आपका क्या, drawing for the goods for the personal use, abnormal और accidental losses, interest on a loan, provision for the discount on a creditor, loss by the accident, charity in the forms of the goods, goods distribution as a free sample, deferred revenue expenditure, contingent liability, goods sold and dispatch but omitted to be the recorded, dishonour of the bill, और लास्ट है आपका क्या, sale of the goods on the sale और रिटर्न बेसिस। तो ये सारे एडजस्टमेंट आपको क्या करने हैं, वन बाय वन पढ़ने हैं। और इतने सारे एडजस्टमेंट पढ़ने के बाद आप ये कह सकते हो कि सर हमारा Final Account क्या हो गया है, कंप्लीट हो गया है। क्लियर हो गया। अब आपको एक बात याद रखनी है कि जब भी, भी आप एडजस्टमेंट की बात करोगे, ध्यान से सुनना, जब भी, भी आप किसकी बात करोगे, एडजस्टमेंट की बात करोगे, तो एडजस्टमेंट की जो पोस्टिंग होती है वो आपकी दो जगहों पे होती है।
एडजस्टमेंट की जो पोस्टिंग होती है वो कितने जगहों पे होती है? दो जगहों पे होती है, ठीक है, यानी टू साइडेड या टू प्लेस। अब सवाल ये उठता है कि सर वो दो प्लेस कौन-कौन से हैं, वो दो प्लेस कौन-कौन से हैं? तो भाई सीधी सी बात है, जो पहला प्लेस है आपका वो है आपका ट्रेडिंग एंड पीएल। पहला प्लेस क्या है आपका? ट्रेडिंग एंड पीएल, या जिसे आप ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट भी कह सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे पीएल लिख दे रहा हूँ। और दूसरा प्लेस क्या है आपका? बैलेंस शीट है। पॉइंट क्लियर हो गया। यानी जब आप एडजस्टमेंट का कोई भी पॉइंट उठाएंगे तो आपको दो जगह पे पोस्ट करना है। एक आपका ट्रेडिंग में जाएगा, या अगर ट्रेडिंग में नहीं जा रहा है तो कहाँ जाएगा? पीएल में जाएगा, ठीक है। और अगर, अ, ट्रेडिंग या पीएल में से जाने के बाद दूसरी पोस्टिंग कहाँ पे होगी आपकी? बैलेंस शीट में होगी। कहाँ पे होगी आपकी? बैलेंस शीट में होगी। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि सर एक बात बताइए, अगर हम ट्रेडिंग की बात करें तो ट्रेडिंग में दो साइड होता है, एक डेबिट होता है, एक क्रेडिट होता है। पीएल में भी दो साइड होता है, एक डेबिट होता है, एक क्रेडिट होता है। बैलेंस शीट में भी दो साइड होता है, एक एसेट्स होता है, एक लाइबिलिटी होता है। आपने दो साइड तो बता दिए, लेकिन कौन से दो साइड? आपने खाली नाम बताया है, आपने वो साइड नहीं बताई है। तो उसको याद रखने का एक छोटा सा कॉन्सेप्ट याद रखिए। अगर कोई भी एडजस्टमेंट डायरेक्ट एक्सपेंस से रिलेटेड है, अगर कोई एडजस्टमेंट आपका किससे रिलेटेड है? डायरेक्ट एक्सपेंस से रिलेटेड है, तो कहाँ जाएगा? ट्रेडिंग के डेबिट में जाएगा। और अगर कोई एक्सपेंस इनडायरेक्ट एक्सपेंस से रिलेटेड है तो कहाँ जाएगा आपका? पीएल के डेबिट में जाएगा। डायरेक्ट इनकम से रिलेटेड है तो कहाँ जाएगा? ट्रेडिंग के क्रेडिट में जाएगा। इनडायरेक्ट इनकम से रिलेटेड है तो कहाँ जाएगा? पीएल के क्रेडिट में जाएगा। अगर कोई एक्सप-, कोई ट्रांजैक्शन आपका, कोई एडजस्टमेंट एसेट से रिलेटेड है तो कहाँ जाएगा? बैलेंस शीट में जाएगा। कोई एडजस्टमेंट अगर आपके कैपिटल या लाइबिलिटी से रिलेटेड है तो कहाँ जाएगा? लाइबिलिटी साइड में जाएगा। तो ये बातें तो आप लोग ऑलरेडी पढ़कर आ रहे हो। कैसे पढ़ के आ रहे हो भाई? आपने ट्रेडिंग अकाउंट बनाया, आपने पीएल अकाउंट बनाया, आपने बैलेंस शीट बनाया, यानी आपने हर ट्रांजैक्शन को उसके हिसाब से ट्रांसफ़र किया है। अगर ट्रायल बैलेंस की हम बात करें तो ट्रायल बैलेंस में पांचों एलिमेंट को आपने उनके यथास्थिति में पहुंचाया है कि नहीं पहुंचाया है? ये एसेट्स है तो बैलेंस शीट में भेज दिया, लाइबिलिटी थी तो बैलेंस शीट में भेज दिया, कैपिटल था बैलेंस शीट में भेज दिया, इनकम था तो इनकम कौन सा, डायरेक्ट होगा तो ट्रेडिंग में, इनडायरेक्ट होगा तो पीएल में, एक्सपेंस है तो डायरेक्ट है तो ट्रेडिंग में, पीएल है, इनडायरेक्ट है तो क्या आपका पीएल में। ये चीज़ें तो आप करके आ रहे हो। अब आपको एडिशनल चीज़ें सीखनी है और वो एडिशनल चीज़ें क्या है आपकी एडजस्टमेंट। चलिए फिर वन बाय वन स्टार्ट करते हैं, जिनमें सबसे पहला नाम क्या है आपका, क्लोजिंग स्टॉक का। तो जब आप क्लोजिंग स्टॉक की बात करते हैं, ध्यान से सुनिएगा, जब आप किसकी बात करते हैं, क्लोजिंग स्टॉक की बात करते हैं, तो क्लोजिंग स्टॉक का मतलब क्या होता है, अनसोल्ड गुड्स।
अगर आप क्लोजिंग स्टॉक की बात करेंगे तो क्लोजिंग स्टॉक क्या होता है आपका? अनसोल्ड गुड्स, जो कि आपके एंड ऑफ द ईयर आपके बिजनेस में पड़ा है, एंड ऑफ द ईयर आपके बिजनेस में वो रखा है। अब इसकी हमें पोस्टिंग करनी है, तो मैंने क्या कहा कि एडजस्टमेंट है तो एडजस्टमेंट की दो जगह पे पोस्टिंग होती है। एडजस्टमेंट की दो जगह पे क्या होती है बेटा? पोस्टिंग होती है। अब जरा सोच के बताना एक बात, जरा एक बात बताओ सोच के, ये जो क्लोजिंग स्टॉक होता है ये आपके लिए क्या होता है? एसेट्स होता है ना, तो ये किधर जाना चाहिए इसे? Balance शीट के किधर? एसेट साइड में। पहला वाला तो एडजस्टमेंट हो ही गया, और दूसरा एडजस्टमेंट अरे वहीं जहां भेजते थे, कहाँ? ट्रेडिंग के क्रेडिट साइड में। यानी जब आप इसके एडजस्टमेंट की बात करोगे, जब आप किसकी बात करोगे? एडजस्टमेंट की बात करोगे, तो पहला एडजस्टमेंट कहाँ होगा? Credit side of trading account, credit side of trading account. Point clear हो गया बेटा, पहला पॉइंट क्लियर हो गया। और दूसरा कहाँ जाएगा ये? दूसरा होगा आपका asset side of balance sheet, asset side of balance sheet. बताइए पॉइंट क्लियर हो गया। तो अगर आप क्लोजिंग स्टॉक की बात करोगे तो दोनों एडजस्टमेंट आपको समझ में आ गया, कहाँ कहाँ जाएगा आपका? ट्रेडिंग Account के डेबिट साइड में जाएगा, और दूसरा आपका माफ़ करिएगा क्रेडिट साइड में जाएगा, और फिर आपका कहाँ जाएगा? एसेट साइड के, Balance Sheet के एसेट साइड में जाएगा। बात क्लियर हो गई इतनी। अब दूसरा वाला एडजस्टमेंट देखते हैं। दूसरा एडजस्टमेंट हमारा क्या है? दूसरा एडजस्टमेंट है हमारा आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस वर्सेस प्रीपेड या अनएक्सपायर्ड एक्सपेंसेस। देखो जरा ध्यान से, जब आप आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस की बात करते हैं तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस का मतलब क्या होता है? Expense due but not paid, but not paid, expense due but not paid. Prepaid की बात करते हैं तो क्या लिखा, क्या कहते हैं इसके बारे में? कहते हैं expense not due, not due but paid in advance, but paid in advance. बात क्लियर हो गई भैया। तो प्रीपेड क्या होता है sir? Expense due but paid in advance, sorry expense not due but paid in advance. और आउटस्टैंडिंग क्या होता है आपका? Expense due but not paid. तो अगर नॉट पेड है यानी आपको देना था, आपको क्या करना था, देना था, लेकिन आपने इसको नहीं दिया। तो अगर आपने इसको नहीं दिया है तो ज़रा बताइए फ्यूचर में देंगे कि नहीं देंगे आप? फ्यूचर में देना पड़ेगा ना। तो फ्यूचर में जो चीज़ दी जाती है, जो फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन होता है, वो आपके लिए क्या होता है, लाइबिलिटी होता है कि नहीं होता है? भैया आप एक बात बताओ, आप सैलरी देनी थी दो हज़ार रुपये, लेकिन आपने दो हज़ार नया दे के एक हज़ार रुपया दिया। टोटल सैलरी कितना देना था? दो हज़ार, दिया कितना आपने? एक हज़ार। तो एक हज़ार अभी फ्यूचर में दोगे ना, तो एक हज़ार अगर आप फ्यूचर में दोगे तो वो आपके लिए लाइबिलिटी बन गई कि नहीं बन गई? तो दो एडजस्टमेंट में से एक एडजस्टमेंट आ गया कि नहीं आ गया? क्या आ गया सर? कि जितने भी आपके आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हैं, जितने भी आपके क्या हैं, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हैं, ये आपकी क्या होती है बेटा, फ्यूचर ऑब्लिगेशन होता है, क्योंकि आपको इसको फ्यूचर में क्या करना होता है, पे करना होता है। फ्यूचर ऑब्लिगेशन होता है, इसको फ्यूचर में क्या करना रहता है, पे करना रहता है। इसी वजह से हम इसे ट्रांसफर करते हैं कहाँ, liability side of balance sheet. पहला एडजस्टमेंट कहाँ होगा बेटा, liability side of balance sheet, liability side of balance sheet. तो एक एडजस्टमेंट तो हो गया हमारा, अभी दूसरा एडजस्टमेंट बाकी है। अब दूसरा एडजस्टमेंट कैसे करेंगे? देखो एक बात बताओ, जो आपका एक्सपेंस है, आपने एक्सपेंस की दो कैटेगरी पढ़ी है, एक डायरेक्ट पढ़ी है, एक दूसरी कौन सी पढ़ी है, इनडायरेक्ट पढ़ी है। तो डायरेक्ट होगा तो कहाँ जाएगा, ट्रेडिंग में, और इनडायरेक्ट होगा तो कहाँ जाएगा, पीएल में। इसमें तो कोई समस्या नहीं ना। तो अब आप एक देखिए चीज़, जैसे मान लीजिए कि आप लोग प्रॉफिट एंड लॉस बनाते हैं या ट्रेडिंग Account बनाते हैं, तो ये कितने महीने के लिए बनाते हैं? बारह के बारह महीने के लिए ना। कितने महीने के लिए बनाते हैं? बारह महीने के लिए। अब सोचो कि अगर बारह महीने की सैलरी देनी थी लेकिन सिर्फ एक ग्यारह महीने की सैलरी आपने दी है, तो एक महीने की सैलरी बाकी है ना। तो अगर आप अपने पीएल में ग्यारह महीने की सैलरी दिखाना पसंद करोगे कि बारह महीने की सैलरी दिखाना पसंद करोगे? ये बताओ जरा, ग्यारह महीने की सैलरी दिखाना पसंद करोगे या बारह? अगर आप ग्यारह महीने की सैलरी दिखाओगे तो आपको प्रॉफिट नहीं पता चलेगा। तो इसीलिए आपको क्या करना पड़ता है, बारह महीने की सैलरी दिखाना पड़ता है। यानी अगर कोई खर्चा जिसको देना था लेकिन नहीं दिया है, उसको भी हमें क्या करना पड़ता है, ऐड करना पड़ता है। मतलब क्या है इसका? मतलब ये है बेटा कि अगर मेरा कोई एक्सपेंस है।
तो उस पर्टिकुलर एक्सपेंस में हमको आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा। बात समझ में आ गई। और फिर जोड़ने के बाद अब फिर वही बात कि सर अगर ये डायरेक्ट एक्सपेंस है, अगर ये क्या है आपका डायरेक्ट एक्सपेंस है, तो बेटा ये कहाँ जाएगा, डेबिट साइड ऑफ ट्रेडिंग। लिख लीजिएगा डेबिट साइड ऑफ क्या, ट्रेडिंग। और सर अगर ये मान लीजिए इनडायरेक्ट हुआ तो कहाँ जाएगा, debit side of PL, debit side of क्या, पीएल। बताओ बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया बेटा? डेबिट साइड ऑफ ट्रेडिंग और ये डेबिट साइड ऑफ क्या, पीएल। कॉमन क्या है दोनों में, एक ही कॉम चीज कॉमन है, वो है क्या, डेबिट डेबिट, क्योंकि डेबिट लॉस को लिखने की जगह होती है ना भाई। ठीक, पॉइंट क्लियर हो गया, नोट डाउन करेंगे। अब देखिए दूसरा पॉइंट, दूसरा क्या कहता है आपका, कहता है कि sir expenses due, expenses not due but paid in advance, expenses not due but paid in advance. मान लीजिए कि आपको दस हज़ार रुपया देना था, लेकिन आपने पंद्रह हज़ार दे दिया, मतलब बारह महीने में आपको कितना देना था, दस हज़ार, लेकिन आपने उसी बारह महीने में कितना दे दिया, पता चला कि सर ये तीन महीना एडवांस है। तो भैया फ्यूचर है ना, फ्यूचर का आप दे रहे हो, तो अगर कोई भी खर्चा आप फ्यूचर के लिए देते हो तो वो आपकी एसेट्स बन जाती है कि नहीं बन जाती है, तो आपकी क्या बन जाती है, एसेट्स। यानी जो आपकी पहली पोस्टिंग होगी वो क्या होगी आपकी, देखेंगे जरा, asset side of balance sheet, asset side of balance sheet. और दूसरी पोस्टिंग, फिर से वही सवाल कि प्रॉफिट और लॉस या ट्रेडिंग अकाउंट, जरा सोच के बताना कितने महीने का बनाते हैं, बारह महीने का कि पंद्रह महीने का? तो पंद्रह महीने में से तीन महीना घटाएंगे तभी तो बारह महीना आएगा। यानी अगर कोई प्रीपेड एक्सपेंस है आपका तो उस प्रीपेड एक्सपेंस को हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। क्या कर देंगे बेटा, माइनस। यानी अगर हमारा कोई भी एक्सपेंस है, हमारा कोई भी क्या है बेटा जी, एक्सपेंस है, तो उस एक्सपेंस में से हम क्या करेंगे, प्रीपेड माइनस करेंगे और फिर जो बैलेंस आएगा। अब बताइए अगर एक्सपेंस आपका किससे रिलेटेड है, अगर डायरेक्ट से रिलेटेड है तो कहाँ जाएगा, डेबिट साइड या क्रेडिट साइड? डेबिट साइड, मतलब ये भी डेबिट साइड ऑफ क्या, ट्रेडिंग। और अगर इनडायरेक्ट है तो डेबिट साइड ऑफ पीएल। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? Note down.
चलिए फिर आगे देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं भाई। अगला पॉइंट है आपका क्या, एक्रूड आउटस्टैंडिंग। एक्रूड, इसी के बद-, बगल में मैंने क्या लिखा है, आउटस्टैंडिंग लिखा है। लेकिन एक बात याद रखिएगा, ये सिर्फ मैंने आपको समझाने के लिए आउटस्टैंडिंग इनकम लिखा है, जबकि इनकम कभी भी आउटस्टैंडिंग नहीं होती है। इनकम ऑलवेज क्या होती है आपकी, एक्रूड होती है। ये सिर्फ समझाने के लिए लिखा है सर, क्यों? क्योंकि इसका जो ट्रीटमेंट है वो सेम है। इसका जो ट्रीटमेंट है क्या है, वो सेम है। जैसे हम आउटस्टैंडिंग को क्या करते थे, जोड़ते थे, तो एक्रूड को भी क्या करेंगे हम, जोड़ देंगे। प्रीपेड को हम लोग क्या करते थे बेटा, माइनस कर देते थे, तो अनअर्न को भी क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। पॉइंट क्लियर हो गया? यानी अगर एक्रूड है तो क्या करेंगे, जोड़ेंगे, ऐसे लिख लीजिए, और अगर अनअर्न है तो क्या करेंगे, माइनस करेंगे। लेकिन ये इनकम है, याद रखे रहना, ये क्या है आपका, इनकम है। तो इनकम अगर है तो ये किस साइड जाएगा, क्रेडिट साइड या डेबिट साइड? Credit side. और सोचो अगर कोई इनकम आपको नहीं रिसीव हुई है, फ्यूचर में रिसीव होगी, तो वो आपके लिए एसेट्स होगी कि लाइबिलिटी होगी? जैसे मान लीजिए आप लोगों में से कई ऐसे बच्चे हैं जिनकी फीस बाकी है, वो मुझे फ्यूचर में पैसा देंगे, तो वो मेरे लिए क्या है, एसेट्स है कि लाइबिलिटी है? मेरे लिए बताओ, मेरे लिए एसेट्स है ना। अब आपके लिए अलग बात है कि लाइबिलिटी है, लेकिन मेरे लिए क्या है वो, एसेट्स है। चलो आओ देखो जरा ध्यान से। तो अगर एक्रूड है तो कहाँ जाएगा ये, Assets side of balance sheet. बेटा, बेटा बताइए, पहला एडजस्टमेंट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है। और उसके बाद जो भी हमारा पर्टिकुलर इनकम रहेगा, जो भी हमारा क्या रहेगा, पर्टिकुलर इनकम रहेगा, उस पर्टिकुलर इनकम में हम क्या करेंगे, एक्रूड को जोड़ देंगे। एक्रूड को क्या करेंगे, जोड़ेंगे। अब सवाल ही वही उठता है कि सर इसको ट्रांसफ़र कहाँ करेंगे? तो भैया अगर ये आपका डायरेक्ट इनकम है, विपुल सर को बोला, ध्यान दो, अगर आपका ये डायरेक्ट इनकम है, क्या है आपका डायरेक्ट इनकम है, तो कहाँ जाएगा ये, Credit side of trading account, credit side of trading account.
और अगर आपका ये इनडायरेक्ट इनकम है बेटा तो कहाँ जाएगा? Credit side of credit side of PL. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं? फिर उसके बाद अगला पॉइंट हमारा क्या है आपका, अनअर्न इनकम, मतलब इनकम हमने कमाया नहीं लेकिन हमें रिसीव हो गई। तो अगर कोई भी इनकम जिसे हमने कमाया नहीं लेकिन हमें रिसीव हो गई है तो ज़रा सोचिए वो आपके लिए एसेट्स का काम करेगा या लाइबिलिटी का काम करेगा? सोचो एक बार, वो आपके लिए एसेट्स का काम करेगा या लाइबिलिटी का काम करेगा? ऑब्वियसली लाइबिलिटी का काम करेगा, क्योंकि आप अब आप उसके लिए क्या हो चुके हैं, बाध्य हो चुके हैं, आपको वो काम करना पड़ेगा। जब आप कोई भी काम कराने जाते हैं तो आप लोग एडवांस पैसा दे देते हैं। एडवांस क्यों देते हैं? इसलिए देते हैं कि भैया तुमको ये अब काम करना पड़ेगा और अगर तुमने नहीं किया भैया हम तुम्हारे ऊपर क्या कर सकते हैं, केस कर सकते हैं। अब कुछ बच्चे तो मुट्ठी बांध लिए कि सर मार भी सकते हैं, मारना नहीं है, मारना नहीं है भाई, ठीक है, हाथ, हाँ लॉ को हाथ में नहीं लेना है। चलो तो क्या करेंगे सर, देखो ज़रा ध्यान से, पहला एडजस्टमेंट देखो, पहला एडजस्टमेंट क्या है आपका, liability side of, liability side of क्या, Balance sheet. और दूसरा एडजस्टमेंट क्या होगा कि जो भी आपकी इनकम रहेगी, जो भी आपकी क्या रहेगी, इनकम रहेगी, इसमें से लेस करेंगे क्या, अनअर्न इनकम, अनअर्न इनकम, ये क्या करेंगे, माइनस करेंगे, ठीक है। अब फिर उसके बाद वही ट्रीटमेंट कि सर अगर इनकम हमारी क्या है, डायरेक्ट है, तो कहाँ जाएगा ये, credit side of trading, credit side of trading. और इनकम अगर इनडायरेक्ट है तो कहाँ जाएगा आपका, क्रेडिट साइड ऑफ पीएल। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अभी सारा एडजस्टमेंट करने के बाद फिर हम आपको क्वेश्चन करवाएंगे, ठीक है। एडजस्टमेंट नोट करते रहिए, समझते रहिए और फिर आगे बढ़ते हैं। तो ये तो हो गया आपका एक्रूड या फिर अनअर्न इनकम की बात हो गई। अब हम अपने नेक्स्ट एडजस्टमेंट की तरफ चलते हैं और हमारा नेक्स्ट एडजस्टमेंट क्या है आपका, डेप्रीसिएशन। कई बार आप लोगों ने ये शब्द सुना होगा, डेप्रीसिएशन। क्या होता है ये डेप्रीसिएशन भाई? डेप्रीसिएशन का मतलब क्या होता है?
Reducing value of assets, reducing value of assets, यानी जब हम कोई भी एसेट्स यूज करते हैं तो उसके मूल्य में जो कमी आती है, तो जितनी कमी आती है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, आपका डेप्रिसिएशन कहते हैं। तो अब डेप्रिसिएशन भाई सीधी सी बात है किससे रिलेटेड है, आपके एसेट से रिलेटेड है। तो भाई सीधी सी बात है, आपको पहला एडजस्टमेंट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? पहला एडजस्टमेंट क्लियर हो गया होगा। क्या सर? कि सर जो हमारी एसेट्स है, मतलब इसको हमें भेजना है कहाँ पे, बैलेंस शीट में। तो जो भी हमारा पर्टिकुलर एसेट्स है, जो भी हमारा क्या है पर्टिकुलर एसेट्स है, उस पर्टिकुलर एसेट्स में से हम डेप्रिसिएशन क्या करेंगे, माइनस करेंगे, और माइनस करने के बाद बैलेंस फिर क्या करेंगे, लिखेंगे। पॉइंट क्लियर हो गया। और फिर उसके बाद ये जो डेप्रिसिएशन वाली वैल्यू है ये कहाँ जाएगी सर, ध्यान से सुनिए। ये जो डेप्रिसिएशन होता है ये नॉन कैश एक्सपेंस होता है। क्या होता है आपका, नॉन कैश एक्सपेंस, और ये ऑलवेज आपका क्या होता है, इनडायरेक्ट होता है। क्या होता है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है। तो अगर ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस है तो सीधी सी बात है, अब जरा सोच के बताओ इसे कहाँ भेजोगे आप? इसे आप भेजोगे debit side of PL, debit side of PL. Point clear हो गया बेटा, नोट डाउन करेंगे जरा जल्दी से। चलिए फिर आगे देखते हैं। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से सीखिए। नाम क्या है इसको, हम लोग बड़े प्यार से कहते हैं बैड डेप्ट फैमिली। नाम देखो, बैड डेप्ट फैमिली। ये बैड डेप्ट फैमिली है बेटा, जान लीजिए, मतलब पूरी फैमिली बेकार है। मतलब हम सब कर लेते हैं सही, लेकिन एक गलती हमसे हो जाती है और वो है क्या, आपकी बैड डेप्ट से रिलेटेड। लेकिन आप यकीन मानिए बेटा, अगले 20 मिनट के बाद आपका जीवन में कभी भी बैड डेप्ट से अगर सामना हुआ तो उसमें आप गलती नहीं करेंगे। कारण क्या है? क्योंकि आप अकाउंटिंग गुरु से पढ़ रहे हैं, और अगर गलत हो गया तो फिर से पढ़ें, आइए फिलहाल फिलहाल हम कोई गलती कमी नहीं छोड़ेंगे आपको समझाने में, तो बहुत ध्यान से समझिए, लिखना उखना बंद करिए और सिर्फ ध्यान से समझिए। ध्यान से देखेंगे बेटा, जब आप बैड डेप्ट की बात करते हो तो बैड डेप्ट में कितने परिवार आ गए? तीन परिवार आ गए। बैड डेप्ट, provision for doubtful डेप्ट, provision for discount on debtor. चलो इसके लिए हम आपको एक नई स्लाइड से सब कुछ फ्रेश समझाते हैं, ध्यान से समझना बेटा। जब हम ट्रायल बैलेंस की बात करते हैं तो ट्रायल बैलेंस में भी बैड डेप्ट दिया रहता है, एडजस्टमेंट में भी बैड डेप्ट दिया रहता है, ट्रायल बैलेंस में भी बैड डेप्ट दिया रहता है और एडजस्टमेंट में भी क्या किया रहता है, बैड डेप्ट दिया रहता है। यानी कहने का सीधा सीधा मतलब ये है बेटा कि आपको बैड डेप्ट दो जगह देखने को मिलेगा। कहाँ कहाँ देखने को मिलेगा भाई? एक तो आपको दिखेगा ट्रायल बैलेंस में, ट्रायल बैलेंस में, वो भी किस साइड, डेबिट साइड देखने को मिलेगा। ठीक है, किस साइड देखने को मिलेगा? Debit side. और दूसरा आपको कहाँ देखने को मिलेगा? एडजस्टमेंट में दिखेगा। ठीक है बेटा, समझ में आ गया। अब ध्यान से समझना इस बात को कि जो बैड डेप्ट आपको ट्रायल बैलेंस में दिखे, जो बैड डेप्ट आपको कहाँ दिखे, ट्रायल बैलेंस में दिखे, उसको आप कहना कि भाई तु, तुम्हारा नाम ओल्ड बैड डेप्ट है। क्या नाम है तुम्हारा? ओल्ड बैड डेप्ट है। सुनते रहिए खाली, बाद में लिखिएगा। जो बैड डेप्ट आपको कहाँ दिखे, ट्रायल बैलेंस में दिखे, तो उससे कहना कि भाई तुम्हारा नाम क्या है, ओल्ड बैड डेप्ट है। अब जो एडजस्टमेंट में बैड डेप्ट दिखे, जो बैड डेप्ट आपको कहाँ दिखे, एडजस्टमेंट में दिखे, तो उससे कहना भाई तुम्हारा नाम मैंने रखा है न्यू बैड डेप्ट। बात समझ में आ गई बेटा? इतने में तो कोई दिक्कत नहीं है ना? चलिए बहुत सुंदर, नामकरण हो गया है, पहले भाई का नामकरण हो गया, अब दूसरे वाले को भी उठा के लाते हैं। दूसरा वाला जिसे हम बड़े प्यार से कहते हैं प्रोविजन। अब ध्यान से सुनना बेटा, प्रोविजन फॉर बैड डेप्ट, या इसका एक और नाम है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट। ठीक है, तो समझो ध्यान से, इसको भी हम लोग दो भागों में या दो तरीके से हमको ये देखने को मिलता है। एक आपको प्रोविजन दिखेगा credit side of profit and loss account, माफ करिएगा, credit side of trial balance, credit side of क्या, ट्रायल बैलेंस। यानी जो प्रोविजन आपको किस साइड दिखे, credit side of trial balance दिखे, या दूसरा आपको कहां देखने को मिलेगा? दूसरा आपको देखने को मिलेगा कहां पे बेटा? एडजस्टमेंट में। दूसरा कहां देखने को मिलेगा? एडजस्टमेंट में। अब ध्यान से सुनना, जो प्रोविजन फॉर बैड डेप्ट आपको credit side of trial balance में दिखे उसका नाम दे देना फिर से क्या? ओल्ड प्रोविजन नाम दे देना। क्या नाम दे देना बेटा? ओल्ड प्रोविजन नाम दे देना। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? क्या नाम दे देंगे? ओल्ड प्रोविजन नाम दे देंगे। और जो बैड डेप्ट, जो प्रोविजन फॉर बैड डेप्ट आपको कहाँ दिखे? एडजस्टमेंट में दिखे, वो उसे आप कहाँ भेज देंगे? उसे, उसे क्या नाम देंगे आप? न्यू प्रोविजन का नाम देंगे। किसका नाम देंगे बेटा? न्यू प्रोविजन का नाम देंगे। बताइए समझ में आया कि नहीं आया इतना? तो नामकरण हो गया है। तीसरा वाला तो बहुत शरीफ है, डिस्काउंट ऑन बैड डेप्ट, डिस्काउंट ऑन डेटर, वो बड़ा शरीफ है, उसको हम आखिरी में देखेंगे। पहले जो समझना है खाली हमें इन्हीं दोनों में समझना है। तो ओल्ड बैड डेप्ट क्या होता है सर? जो आपको ट्रायल बैलेंस में दे दिखे। न्यू बैड डेप्ट क्या होता है? जो आपको एडजस्टमेंट में दिखे। ओल्ड प्रोविजन क्या होता है सर? जो आपको ट्रायल बैलेंस के क्रेडिट साइड में दिखे। न्यू प्रोविजन क्या होता है? जो आपके एडजस्टमेंट में दिखे। पहचान लेंगे ना, कोई समस्या तो नहीं ना? अब इसका ट्रीटमेंट देखते हैं हम। अब इसका क्या देखते हैं बेटा? ट्रीटमेंट। तो जो आपका ओल्ड बैड डेप्ट है ये जाएगा आपका debit side of PL. Sir ये कहीं और जाएगा क्या? एक ही साइड जाएगा क्या? हाँ भाई ये एक ही साइड जाएगा। क्यों? क्योंकि भैया ये कहाँ दिख रहा है आपको? ट्रायल बैलेंस में दिख रहा है। और ट्रायल बैलेंस में दिखी हुई चीज एक जगह पोस्ट की जाती है कि दो जगह पोस्ट की जाती है? एक जगह पोस्ट की जाती है। इतने में तो कोई दिक्कत नहीं ना। तो ओल्ड बैड डेप्ट कहाँ जाएगा? Debit side of profit and loss account. Sir एक बात बताओ, ये जो ओल्ड, अ, प्रोविजन है ये एक जगह जाएगा कि दो जगह जाएगा? आप बताओ सोचकर कि ए, इसको एक जगह भेजना चाहिए कि दो जगह भेजना चाहिए? सर एक ही जगह, क्योंकि ये कहाँ जा रहा है, ये कहाँ दिख रहा है? ट्रायल बैलेंस में। तो ये जाएगा कहाँ? Credit side of profit and loss account. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? इतने में किसी को कोई समस्या? इतने में कोई समस्या नहीं। लेकिन अब समस्या आएगी, लेकिन मैं आने नहीं दूंगा, क्योंकि आप सब अकाउंटिंग गुरु से पढ़ रहे हैं। आइए समझते हैं। तो देखिए ध्यान से बेटा, एडजस्टमेंट सीधी सी बात है दो जगह पे पोस्टिंग होनी है। एडजस्टमेंट सीधी सी जगह, सीधी सी बात है दो जगह पे क्या होनी है? पोस्टिंग। ये जो आपका बैड डेप्ट है या जो आपका ये प्रोविजन फॉर बैड डेप्ट है, ये डायरेक्टली किससे रिलेटेड है?
जरा सोच के बताना, ये डायरेक्टली किससे रिलेटेड है? ये डायरेक्टली रिलेटेड है किससे? डेटर से। तो अगर डेटर से रिलेटेड है तो सीधी सी बात है, अब बताइए दो एडजस्टमेंट में से एक एडजस्टमेंट की पोस्टिंग हो गई कि नहीं हो गई? देखो कुछ बच्चे चिल्लाना शुरू कर दिए, सर Balance Sheet में भेजो, Balance Sheet में भेजो। हाँ, पहला एडजस्टमेंट हो चुका है, Balance Sheet में चला जाएगा, लेकिन अभी दूसरा एडजस्टमेंट बाकी है, वो हम बता दे रहे हैं। दूसरा एडजस्टमेंट ध्यान से देखिए बेटा, देखिए ध्यान से देखिए ना, ये जाएगा आपका कहाँ बेटा, डेबिट साइड ऑफ पीएल। ये भी जाएगा आपका कहाँ, डेबिट साइड ऑफ पीएल, यानी न्यू बैड डेब्ट भी कहाँ जाएगा, डेबिट साइड ऑफ पीएल जाएगा। बात समझ में आ गई। दूसरा एडजस्टमेंट देखो, दूसरा एडजस्टमेंट क्या होगा बेटा, ये कहाँ जाएगा, Balance Sheet में। कहाँ जाएगा, Balance Sheet में। ठीक है, इसके ऐसे स्टार दे देना, क्योंकि, क्योंकि इसका और इसका, इसका और इसका किसका, प्रोविजन का एक साथ बताऊंगा, ध्यान से सुनना। न्यू बैड डेब्ट पहली पोस्टिंग कहाँ होगी, debit side of PL, debit side of क्या, पीएल। दूसरी पोस्टिंग कहाँ होगी, Balance Sheet में। ठीक है, कैसे सर, आओ देखते हैं, आओ देखते हैं। Balance Sheet, तो Balance Sheet में आप क्या लिखेंगे, डेटर लिखेंगे, यहां पे ऐसे कट्टम कुट मारेंगे, फिर लिखेंगे क्या, न्यू बैड डेप्ट। न्यू क्या लिखेंगे बेटा, न्यू बैड डेप्ट। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? चलिए अब फिर से लौट आते हैं कहाँ, पुराने प्रोविजन वाला काम तो हो गया, अब नया प्रोविजन देखते हैं। तो नया प्रोविजन, भाई सीधी सी बात है, प्रोविजन है, कहाँ भेजेंगे सर? देखिए प्रोविजन, देखिए एक शब्द होता है बैड डेब्ट और एक शब्द होता है प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट, दोनों में अंतर समझ लीजिए। बैड डेब्ट का मतलब होता है कि सर एक्चुअल लॉस हो चुका है, और प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट का मतलब होता है कि सर फ्यूचर में लॉस होने वाला है। लॉस हो चुका है, it mean it is the bad debt. Sir future में इतने का लॉस हो सकता है, it is the provision for bad debt. समझ में आ गया? दोनों में अंतर क्या है? अंतर ये है कि किसी ने एक झापड़ मार दिया तो समझ लेना बैड डेब्ट है, और किसी ने अगर मारने का सोचा है कि बस मारने वाले हैं, मारने वाले, लेकिन हाथ उठा रहा है लेकिन मार नहीं रहा है, लेकिन आपको उम्मीद है कि मार सकता है ये, प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट।
बात समझ में आ गई बेटा? बात समझ में आ गई? ठीक है, जैसे फरवरी का महीना चल रहा है, ध्यान देंगे बेटा, फरवरी का महीना चल रहा है तो सीधी सी बात है चौदह या पंद्रह या सोलह के बाद शायद स्लैब डे भी आता है। है? क्या आता है? अच्छा। <laughs> तो अगर किक पड़ गई तो मान लेना बैड डेप है, और किक पड़ने का चांस है तो प्रोविजन मान लेना। आओ देखेंगे। तो अब देखो इसे बेटा कहाँ जाएगा ये, ध्यान से देखना बेटा, ध्यान से देखिए, ये जाएगा आपका debit side of PL. Sir एक बात बताओ आप, ओल्ड प्रोविजन को तो आप क्रेडिट साइड भेजे हो, न्यू प्रोविजन को डेबिट काहे भेजे? गद्दारी कर रहे हो क्या? तो गद्दारी नहीं कर रहा बेटा, सुनना ध्यान से। पिछले साल का जो प्रोविजन था, सुनना ध्यान से, जो आप पिछले साल का प्रोविजन बनाए हैं, ये भी तो हो सकता है कि उससे कम का आपको लॉस हो जाए, या ये भी हो सकता है उससे ज्यादा का लॉस हो जाए। यानी पिछली बार ये जो आपका ओल्ड प्रोविजन है, ये पिछली बार न्यू प्रोविजन हुआ होगा कि नहीं हुआ होगा? तो यानी वहां पे आपने ऑलरेडी उसको क्या दिखाया होगा, डेबिट साइड ही दिखाया होगा ना। इस बार क्या दिखाओगे? तो जो इस बार का न्यू है उसको कहां दिखाओगे, डेबिट। और फिर इसी न्यू को अगले साल जब वो ओल्ड हो जाएगा तो फिर किस में दिखाओगे, क्रेडिट में दिखाएंगे। As per conservative principle, as per क्या, कंजर्वेटिव प्रिंसिपल, जिसमें आप कहते थे कि फ्यूचर लॉस को हमें रिकॉर्ड करना होता है, फ्यूचर प्रॉफिट को हमें इग्नोर करना होता है। समझ में आ गया अब? चलिए अब दूसरा क्या है बेटा, दूसरा क्या है आपका Balance Sheet. तो ये Balance Sheet के नीचे फिर ऐसे गुचमुचा दीजिएगा और फिर यहां पे पहुंच जाइएगा कि Balance Sheet में ध्यान से समझिए, समझिएगा कि डेटर में से न्यू बैड डेप्ट माइनस करेंगे और न्यू बैड डेप्ट के साथ साथ आप क्या माइनस करेंगे, new provision for bad debt, new provision for bad debt, ये भी क्या करेंगे आप, माइनस करेंगे। ठीक है, बात समझ में आ गई बेटा इतना? ठीक है, बात इतनी समझ में आ गई बेटा। अब एक तीसरा पॉइंट रह गया है। ती-, तीसरा पॉइंट आपका क्या है, कहता है provision for discount on debtor. इसको भी अभी हम देखते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा क्वेश्चन करते हैं। तो देखिए जरा, ये रहा मेरा ट्रायल बैलेंस। ठीक है, डेटर मान लीजिए पांच लाख का, बैड डेप आपका पाँच हज़ार का, प्रोविज़न फॉर बैड डेप चार हज़ार का, और एडजस्टमेंट के नाम पे, किसके नाम पे, एडजस्टमेंट के नाम पर आपको बोल रहा है कि एडिशनल बैड डेप, एडिशनल का मतलब क्या बोल रहा है वो, न्यू बैड डेप। एडिशनल बैड डेप है आपका तीन हज़ार and create five percent provision for debtor, provision for debtor. ठीक, बात समझ में आ गई, क्वेश्चन समझ में आ गया। तो अब एक बात बताइए, ये जो आपको Balance Sheet में दिया गया है, सॉरी ये जो ट्रायल बैलेंस में दिया है, ये आपका क्या है, ओल्ड है। ये भी क्या है, ओल्ड है। ये जो एडजस्टमेंट में दिया है ये क्या है आपका, न्यू। ये जो एडजस्टमेंट में दिया है ये क्या है आपका, न्यू। बात क्लियर हो गई बेटा। आइए इसका पोस्टिंग देखते हैं। तो आपको कहाँ क्या बनाना पड़ेगा, प्रॉफिट एंड लॉस Account. चलिए ये आपने बना दिया प्रॉफिट एंड लॉस Account, ठीक है। तो ओल्ड बैड डेप कहाँ जाएगा, debit side to old bad डेप। कितना है भाई आपका, पाँच हज़ार। अच्छा, ओल्ड प्रोविज़न किस साइड जाएगा, बाई ओल्ड प्रोविज़न किस साइड जाएगा आपका, क्रेडिट साइड। कितना, फोर थाउजेंड। उसके बाद टू न्यू बैड डेप, और न्यू बैड डेप कितना दे रखा है आपको, तीन हज़ार। कहाँ जाएगा, डेबिट साइड। और साथ ही साथ आपका न्यू प्रोविज़न भी किधर जाएगा आपका, डेबिट साइड। न्यू प्रोविज़न भी किधर जाएगा, डेबिट साइड। लेकिन सवाल ये उठता है कि सर कितना रुपया, सवाल ये उठता है कि सर कितना रुपया। क्वेश्चन कह रहा है पाँच परसेंट ऑन डेटर, यानी क्या सर इस पाँच लाख का पाँच परसेंट? आंसर है नहीं सर, डायरेक्ट करोगे गलती हो जाएगी। मतलब अगर आपको न्यू प्रोविजन कैलकुलेट करना है, अगर आपको क्या कैलकुलेट करना है, न्यू प्रोविजन, स्टार देकर लिखिएगा how to calculate new provision, star देके कहीं लिखिएगा how to calculate new provision.
तो इसको कैलकुलेट करने का मेथड क्या होता है बेटा कि जो आपका डेटर बैलेंस है, जो आपका क्या है, डेटर बैलेंस है, इस डेटर बैलेंस से सबसे पहले हम लेस करेंगे न्यू बैड डेप्ट। क्या लेस करेंगे? न्यू बैड डेप्ट लेस करेंगे, क्योंकि लॉस हो चुका है, कुछ बैलेंस बचेगा। तो ये जो बैलेंस बचेगा इसमें से फिर आप क्या करेंगे, प्रोविजन कैलकुलेट करेंगे। इसमें से आप फिर प्रोविजन क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे। यानी अगर आपने न्यू बैड, बैड डेप्ट नहीं घटाया और प्रश्न में दिया हो फिर भी नहीं घटाया और फिर आप प्रोविजन क्रिएट कर लो तो आंसर गलत रहेगा। ठीक है बेटा, तो इसमें से आप फिर क्या करेंगे, create provision, create provision for bad debt, create provision for bad debt. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पॉइंट क्लियर हो गया। तो यानी अब हम अगर अपने उस क्वेश्चन पे लौटे, हम अपने उस क्वेश्चन पे क्या करें बेटा, लौटे, तो देखो आप डेटर आपका कितना था, पाँच लाख, और न्यू बैड डेप्ट कितना है आपका, तो पाँच लाख में से तीन हज़ार पहले क्या करेंगे, माइनस करेंगे। पाँच लाख में से तीन हज़ार सबसे पहले क्या करेंगे बेटा, माइनस करेंगे, बैलेंस कितना आएगा आपका, चार लाख सत्तानवे हज़ार। फिर चार लाख सत्तानवे हज़ार का फिर पाँच परसेंट निकालेंगे। बात समझ में आ गई? नोट डाउन करिए और आंसर बताइए। चौबीस हज़ार आठ सौ पचास, चौबीस हज़ार कितना, चौबीस हज़ार आठ सौ पचास। ठीक है भैया, समझ में आ गया बेटा। ये हो गया आपका adjustment related to the PL. अभी Balance Sheet बाकी है, Balance Sheet क्या है, बाकी है। अरे तो Balance Sheet में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ये देखो डेटर आपका जैसे था वैसे आपको लिखना है। कैसे, अभी दिखाता हूँ। देखो भाई एक बात बताओ, आपका डेटर कितना था सर, पाँच लाख, यही था ना। न्यू प्रोविजन, न्यू बैड डेप्ट कितना था आपका, तीन हज़ार। न्यू प्रोविजन निकाला आपने कितना, चौबीस हज़ार आठ सौ पचास। ऐसे माइनस कर दो डायरेक्ट, बस लो हो गया खत्म, Balance Sheet में शो हो गया। जो समझना है वो सिर्फ पीएल वाला समझना है, ये जानिए। जो समझना है वो सिर्फ किसका समझना है, पीएल वाला, बस। Balance Sheet में तो डायरेक्ट माइनस करना है, ले, ले, ला के आंसर। ठीक है बेटा, जल्दी से नोट करेंगे। ठीक है, इतना नोट हो गया।